राधे राधे, हरे कृष्णा, आप सबका Krishnadasi krishnadarshan में बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों। एकादशी का व्रत पूजा आदि संपूर्ण करने के बाद जब पारण तिथि आती है, यानी द्वादशी के दिन, कैसे पारण करें और उस दिन लड्डू गोपाल जी की भोग सेवा क्या करें, कैसे भोग सेवा करें, उस पारण के दिन लड्डू गोपाल जी को क्या भोग लगाना चाहिए, ये वीडियो इसी पे आधारित है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, पारण के दिन सर्वप्रथम ब्रह्म मुहूर्त में स्नान आदि से निवृत्त होकर पूजा पाठ करने के बाद किसी सुपात्र ब्राह्मण को दान दक्षिणा देकर, अन्न धन वस्त्र का दान देकर ब्राह्मण को भोजन कराएँ, तब भोजन ग्रहण करें और हो सके तो सात्विक भोजन ग्रहण करें, यानी कि भोजन में लहसुन प्याज का प्रयोग न करें। अब यहाँ पे बात आती है कि द्वादशी तिथि के दिन लड्डू गोपाल जी को क्या भोग लगाएँ। तो चलिए देखते हैं दोस्तों, एकादशी तिथि के दिन अन्न का भोग लड्डू गोपाल जी को नहीं लगाया जाता है। ठीक उसी तरह द्वादशी तिथि को चावल ज़रूर सेवन किया जाता है, चावल खा के ही पारण करना चाहिए। तो आप लड्डू गोपाल जी को भी दाल चावल रोटी सब्जी का भोग लगाएँ, लेकिन ये ध्यान रखना ज़रूरी है कि जो भी आप भोग बनाएं ठाकुर जी का, लड्डू गोपाल जी का, उसमें भूल कर भी लहसुन प्याज मत प्रयोग कीजिएगा। ठाकुर जी के लिए जो आप सब्जी बनाते हैं, आप आलू की भजिया बना लें बिना लहसुन प्याज की। चावल में तो लहसुन प्याज पड़ेगा नहीं, दाल में लहसुन प्याज मत डालिए। सिर्फ जीरे का आप जीरे से फ्राई कर सकते हैं दाल को, चटनी लगा सकते हैं धनिया की। कहने का तात्पर्य ये है कि आप द्वादशी तिथि के दिन लड्डू गोपाल जी को भी अन्न का भोग लगाइए, उसमें तुलसी दल अवश्य डालिएगा और फिर वही भोग आप पारण के वक्त सही समय पे प्रसादी ले लीजिए, उसी से आप पारण कीजिए तो ठाकुर जी की आप पे कृपा प्राप्त होगी। आप द्वादशी तिथि के दिन लड्डू गोपाल जी को स्नान आदि कराने के बाद दूध का भोग लगा लें, मेवे मिश्री का भोग लगा लें। उसके बाद आप ठाकुर जी को भोजन बना के, यानी कि दाल चावल रोटी सब्जी का भोग अवश्य लगाइए और फिर उसी से आप पारण कीजिए। तो इससे आपको ठाकुर जी की प्रसादी भी मिल जाएगी और आपका पारण भी हो जाएगा। निश्चित समय पे पारण करें, जो पारण का समय दिया गया है उसी समय पे पारण करें। एक बात अवश्य ध्यान रखें दोस्तों, द्वादशी तिथि के दिन जब हम एकादशी का पारण करते हैं तो उस दिन तीन समय भोजन नहीं किया जाता है। दो बार भोजन करने का ही विधान है, तीन बार भोजन करने का बिल्कुल ही विधान नहीं है। तीन बार भोजन द्वादशी तिथि के दिन नहीं किया जाता है, यानी कि अन्न का सेवन तीन बार नहीं करना चाहिए भूल कर भी। द्वादशी तिथि के दिन दो बार ही भोजन करने का विधान है। तो इस तरह से आप लड्डू गोपाल जी को दाल, चावल, रोटी, सब्जी का भोग लगावें और फिर वही भोग आप ठाकुर जी का जो प्रसाद है वो प्रसादी आप पालें। इस तरह से आप पारण करें और ठाकुर जी को भी भोग लगाएं। तो देखिएगा ठाकुर जी की कृपा आप पे बनी रहेगी और इस तरह से आपकी एकादशी भी संपूर्ण हो जाएगी। और अगर कोई त्रुटि हुई है, अगर कोई थोड़ी बहुत भी गलती हो जाती है पूजा पाठ में, तो वो ठाकुर जी की कृपा से क्षमा प्राप्त हो जाएगी। और इस तरह से आप भोग सेवा करें ठाकुर जी की द्वादशी तिथि के दिन। अन्न का भोग लगाएं, ज़रूर से अन्न का भोग लगाएं द्वादशी तिथि के दिन और फिर वही प्रसाद आप अपने पालें। ये नियम अवश्य बनाएं। एकादशी तिथि के दिन चावल का सेवन नहीं किया जाता है, लेकिन वहीं पे द्वादशी तिथि के दिन, द्वादशी के दिन यानी कि जब व्रत पूरा हो जाता है तो चावल खाकर ही पारण करना चाहिए। इसलिए द्वादशी तिथि के दिन आप ठाकुर जी को, बाल गोपाल, लड्डू गोपाल जी को दाल, चावल, रोटी, सब्जी का पहले भोग लगाएं और फिर वही प्रसादी आप पालें। इस तरह से आप पारण के दिन लड्डू गोपाल जी की सेवा करें। उसके बाद आप दोपहर में जो भी भोग लगाएं, फल का भोग लगाएं, जूस का भोग लगाएं, आपकी जो इच्छा हो उस चीज़ की भोग लगाएं ठाकुर जी की। आप सेवा जैसे भी करें, जिस भाव से सेवा करें, लेकिन पारण के दिन सर्वप्रथम दूध आदि पिलाने के बाद दोपहर के समय आप अन्न का भोग अवश्य लगाएं और फिर वही प्रसादी आप प्रसाद रूप में अवश्य ले लें। इस तरह से आप पारण के दिन लड्डू गोपाल जी की विधि विधान से भोग सेवा अवश्य करें, तो इससे आपको ठाकुर जी की भी कृपा प्राप्त होगी और भगवान विष्णु की भी कृपा आप पर बनी रहेगी। कहा जाता है कि एकादशी का व्रत तभी संपूर्ण होता है जब सही विधि से सही समय पे हम पारण करते हैं, इसलिए पारण का विशेष ध्यान रखना चाहिए। श्रीमद् भागवत में भी पारण का वर्णन है। इसमें एक कथा आती है कि कि राजा अम्बरीश ने एकादशी का व्रत रखा था और द्वादशी तिथि के दिन अचानक से दुर्वासा ऋषि का आगमन होता है। राजा अम्बरीश सोचने लगते हैं कि आज मैं एकादशी का पारायण करने जा रहा हूँ, यानी द्वादशी तिथि के दिन वो एकादशी का पारायण करने जा रहे हैं और उनके द्वार पे, उनके राजमहल में दुर्वासा ऋषि का ना होता है।
तो वो बहुत खुश होते हैं। वो कहते हैं कि हमारे महल में साधु संतों का आगमन हुआ है, ये बहुत खुशी का बात है। तो वो कहते हैं कि हे ऋषिवर, मैं द्वादशी तिथि पे एकादशी का पारण करने जा रहा था, लेकिन आप लोगों के आगमन हुआ है, ये बहुत खुशी की बात है। पहले आप लोग भोजन ग्रहण करिए, उसके बाद ही मैं भोजन ग्रहण करूँगा। तो दुर्वासा ऋषि ने कहा, हम लोग पहले स्नान आदि करेंगे, उसके बाद ही भोजन ग्रहण करेंगे। तो स्नान आदि करने से दुर्वासा ऋषि को समय लग गया, जिसके कारण द्वादशी तिथि जो थी वो क्षीण होने वाली थी, अर्थात ख़त्म होने वाली थी। और एकादशी का पारण जो होता है वो द्वादशी तिथि में ही करनी चाहिए, त्रयोदशी तिथि लगने वाली थी। तब दुर्वासा ऋषि के कहने पर ही राजा अम्बरीश ने भगवान के चरणामृत से अपना व्रत का पारायण किया, क्योंकि वो भोजन नहीं करना चाहते थे। उन्हें ऐसा लग रहा था कि अगर वो पहले भोजन कर लेते तो ऋषि मुनियों का अपमान हो जाता, इसलिए ऋषि मुनियों की आज्ञा से उन्होंने भगवान के चरणोदक से, भगवान के चरणामृत से उन्होंने द्वादशी तिथि में अपना व्रत खोला, क्योंकि एकादशी का जो पारायण होता है, एकादशी व्रत का जो पारण किया जाता है वो द्वादशी तिथि में ही करना चाहिए, त्रयोदशी तिथि में कभी नहीं किया जाता है। और जो समय दिया जाता है पारण करने का, उसी समय में पारण करना चाहिए। ये कथा राजा अम्बरीश की कथा है, जो कि एक महाराज थे, और ये कथा श्रीमद् भागवत से आती है। दोस्तों, अगर आप एकादशी का व्रत निर्जला करते हैं तो आप सबसे पहले तुलसी दल और जल से पारण करिए, उसके बाद ही आप भोजन को ग्रहण किया करिए। एकादशी व्रत सबसे बड़ा व्रत माना जाता है और ये तीन दिवसीय व्रत माना जाता है, यानी कि दशमी तिथि से लेके एकादशी और द्वादशी तिथि को जाके ये संपन्न होता है। द्वादशी तिथि के दिन सुबह स्नान आदि करने के बाद पहले आप पूजा आदि कर लें, जिसकी भी पूजा करते हैं, चाहे आप बाल गोपाल की पूजा करते हैं, इष्ट देव जो भी आपके हैं उनकी पूजा आदि करने के बाद ही आप पारण करें। और पारण करने के लिए आप तुलसी दल, भगवान का चरणामृत और चावल, ये तीन चीज़ों से आप पारण अवश्य करें। द्वादशी तिथि के दिन भगवान विष्णु की पूजा अवश्य करें। अगर आप लड्डू गोपाल की पूजा नहीं भी करते हैं, सेवा नहीं भी ले रखी है, तो भी आप स्नान आदि करने के बाद, क्योंकि आपने एकादशी का व्रत संपन्न किया है, इसलिए भगवान विष्णु के चरणों में अपना शीश अवश्य झुकाएं और भगवान विष्णु से क्षमा याचना ज़रूर करें ताकि पूजा में अगर आपसे कोई त्रुटि हुई हो तो उसके लिए भगवान विष्णु क्षमा कर देंगे। कहा जाता है कि द्वादशी तिथि के दिन चावल का सेवन ज़रूर करना चाहिए। चावल आप जिस भी रूप में ले सकते हैं, चावल की खिचड़ी बना सकते हैं, सादा चावल बना सकते हैं, चावल की खीर बना के आप भगवान को भोग लगा के और फिर स्वयं ग्रहण करें। द्वादशी तिथि के दिन जो भी भोजन आप तैयार कर रहे हैं वो सरसों के तेल में तो बिल्कुल ही ना तैयार करें। और एक बात का अवश्य ध्यान रखें कि आप द्वादशी तिथि का जो पारण कर रहे हैं उसमें मूली, बैंगन, मसूर की दाल का सेवन तो बिल्कुल ही ना करिएगा। सात्विक भोजन बनाएं, सात्विक भोजन ग्रहण करें, लहसुन प्याज का प्रयोग बिल्कुल ही ना करें। और पारण करने के बाद यानी कि भोजन करने के बाद भी आप सात्विक ही रहें। पारण करने के बाद जो आपने सात्विक भोजन ग्रहण कर लिया है उसके बाद भी आप लहसुन प्याज का भोजन आप ग्रहण ना करें, मांस मदिरा का प्रयोग ना करें, मतलब कि सात्विकता का आप ध्यान रख रख। तो इस वीडियो के माध्यम से आपको जानकारी मिल गई होगी कि पारण के दिन, द्वादशी तिथि के दिन लड्डू गोपाल जी को क्या भोग लगाना चाहिए और कैसे भोग लगाना चाहिए, किन नियमों का पालन कर, करना चाहिए। उम्मीद करती हूँ कि ये जानकारी आपके लिए बहुत हेल्पफुल रहेगी। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए राधे राधे, हरे कृष्णा।